Food Cravings Unlimited में आपका स्वागत है। तो आज की हमारी रेसिपी है सुरमई फिश फ्राई। तो यहाँ पे मैंने फ़िश को डीप फ्राई नहीं किया है, शैलो फ्राई किया है। तो अब हम देखेंगे कि इसको कैसे बनाना है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे सुरमई फ़िश ली है, उसको अच्छे से क्लीन कर लिया है। अब हम मैरिनेट के लिए मसाला तैयार करेंगे। उसके लिए डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटी चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, लहसुन और अदरक की पेस्ट एक चम्मच, उसमें डालेंगे नमक थोड़ा सा स्वादानुसार और आधे नींबू का रस डाल देंगे। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, एक से दो चम्मच पानी डालने से मसाला अच्छे से कोट होता है फ़िश को। ये मसाला बनके तैयार है। अब हम इसको फ़िश को अच्छे से लगा लेंगे। यहाँ पे मैं मसाले को अच्छे से कोट कर रही हूँ फ़िश को। इस तरह से सब साइड से मसाला लगा लेना है। एक साइड हो गई है, अब हम इसको पलट के दूसरी साइड से भी मसाला लगा लेंगे। ये देखो, इस तरह से मैरिनेट करना है और इसके एक घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देना है। अब एक प्लेट में हम लेंगे सूजी, उसमें डालेंगे एक से दो चम्मच कॉर्नफ्लोर, नमक और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक घंटे के बाद हमारी फ़िश मैरिनेट होके तैयार है। अब हम उसको रवा या सूजी में अच्छे से कोट कर लेंगे। इस तरह से सब पीसेस को मैंने कोट कर लिया है। अब एक ते-, तवे पे तेल गरम करेंगे और हम उसमें फ़िश डालेंगे। हमें फ़िश को मीडियम हीट पे पकाना है, लो या हाई हीट पे नहीं पकाना है। और इसको ऐसे पलटते रहना है। देखो ये पक गई है। इसको पकने के लिए पाँच मिनट लगते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो यहाँ पे हमारी सुरमई फ़िश फ्राई एकदम तैयार है। अब हम इसको सर्व करेंगे। यहाँ पे मैंने इसको नींबू और प्याज के साथ सर्व किया है और उसके ऊपर डाल देंगे हरा धनिया। एकदम ही टेस्टी रेसिपी है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट लिख के बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। So thanks for watching my recipe.